कमर्शियल बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो सिक्योरिटी रिलीज करेंगे उसको बोला जाएगा डिपॉजिटरी सर्टिफिकेट, या फिर इसी को एक और नाम से जाना जाता है, इसको बोलते हैं सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, है ना। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं जमा प्रमाण पत्र, ठीक है। इंडस्ट्री या कंपनी जब जारी करेगी तो इसको क्या बोला जाएगा? इसको बोला जाएगा कमर्शियल पेपर, और हिंदी में इसका नाम होता है वाणिज्यिक पत्र। इंडिविजुअल इन्वेस्टर जो रिलीज करेगा उसको बोला जाता है कुछ नहीं। तो ये याद रखेंगे कि इंडिविजुअल इन्वेस्टर money market और कैपिटल मार्केट दोनों ही जगह में अपनी सिक्योरिटी को रिलीज नहीं करता है। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर चीज़ें किस प्रकार की दिखाई दे रही है कि money market में जो पाँच मेंबर हैं उनके द्वारा अलग-अलग सिक्योरिटी रिलीज की जा रही है, है ना, जिसमें से पांचवा मेंबर जो सिक्योरिटी रिलीज कर रहा है वो कर ही नहीं रहा एक्चुअली, क्योंकि सिक्योरिटी जो होती है वो गुडविल पर काम करती है। गुडविल अच्छी है तो सिक्योरिटी की डिमांड मार्केट में बनी रहेगी, गुडविल कमजोर है सिक्योरिटी की डिमांड जो है वो कम हो जाएगी। अब हम पहले मेंबर से बात करते हैं, आरबीआई क्या है? आरबीआई गवर्नमेंट के बिहाफ में यहाँ पर सिक्योरिटी बेच रहा है, जिसको किस नाम से जान रहे हैं? जिसको हम बोल रहे हैं government security in the form of bill. बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी अगर आरबीआई रिलीज कर रहा है तो उसके लिए रूल बनाया गया है। क्या रूल बनाया गया है कि यार देखो इस पे इन्वेस्टमेंट कौन करेगा, तो इन्वेस्टमेंट कौन करेगा, तो आरबीआई की जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी होगी उस पर इन्वेस्टमेंट करने का काम दो लोग करेंगे। उन पाँच मेंबर में से एक कर सकता है आपका कमर्शियल बैंक या वाणिज्यिक बैंक, और दूसरा कर सकता है आपका वित्तीय संस्थान या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, राइट। अब आरबीआई ये जो government security in the form of bill release कर रही है, है ना, तो ये जो रिलीज किया जाएगा ये सामान्यतः पच्चीस हजार रुपए के फेस वैल्यू पर रिलीज किया जाएगा, ठीक है। दूसरा अगर मैं यहाँ पर बोलूँ तो ये कैसे रिलीज कर सकते हैं, क्या डिस्काउंट पर बेच सकते हैं या इंटरेस्ट पर बेचेंगे? तो आरबीआई जो है वो क्या करता है, वो ट्रेजरी बिल, है ना, आरबीआई क्या करता है, डिस्काउंटेड सिक्योरिटी को क्या बोल रहे हैं, उसको बोल रहे हैं ट्रेजरी बिल, ठीक है, और दूसरे को क्या बोल रहे हैं, डेटेड सिक्योरिटी। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना पड़ेगा कि आरबीआई की जो सिक्योरिटी है, जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, वो जनरली 25,000 पर रिलीज की जाती है। वो ट्रेजरी बिल पर रिलीज हो सकती है, वो डेटेड सिक्योरिटी पर भी रिलीज होती है। शॉर्ट टर्म ड्यूरेशन है तो ये तो क्लियर है कि यार एक साल से कम ड्यूरेशन पर रिलीज होगा, लेकिन कितना? तो आरबीआई की जो सिक्योरिटी है वो इन मेच्योरिटी पर रिलीज होती है seven days, fourteen days, ninety one days, one eighty two days and three sixty four days. बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर इतनी मैच्योरिटी पर आरबीआई की जो सिक्योरिटी है वो रिलीज की जा सकती है। कौन इसकी सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट करेगा? वो करेगा कमर्शियल बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। बोले कि सर इसमें तो पाँच मेंबर है, आरबीआई रिलीज कर रहा है तो उसको छोड़ दीजिए, कमर्शियल बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को आप बता ही दिए हैं, कंपनी या इंडस्ट्री और इंडिविजुअल इसकी सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं कर सकते? तो यहाँ पर ये रूल है, ये याद रखना पड़ेगा आपको कि आरबीआई की सिक्योरिटी जो government security in the form of bill के फॉर्म में होगी उस पर इन्वेस्टमेंट करने का काम सिर्फ और सिर्फ कमर्शियल बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कर सकते हैं। इसके अलावा न कंपनी, न इंडस्ट्री, न इंडिविजुअल को ये अधिकार है कि वो आरबीआई की सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट करे। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर ये चीज़ें। नेक्स्ट दूसरा मेंबर, सेकंड और थर्ड मेंबर जो होता है वो कौन है? वो है कमर्शियल बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। यही फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को मैंने आपको बोला था शैडो बैंक, इन्हीं को तो मैंने बोला था कि ये छाया बैंक कहलाते हैं, राइट। इनके द्वारा जो सिक्योरिटी रिलीज होगी वो क्या कहलाएगी? वो या तो डिपॉजिटरी सर्टिफिकेट बोल देंगे उसको या सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट बोलेंगे। अब ये जो सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट या डिपॉजिटरी सर्टिफिकेट है ये किस फॉर्म में रिलीज होगा? तो ये क्लियर है कि यहाँ पर देखो ये सिर्फ और सिर्फ किस में रिलीज होगा, ये रिलीज होगा डेटेड सिक्योरिटी में, है ना। ये किस में रिलीज हो रहा है? ये हो रहा है डेटेड सिक्योरिटी में। कितना टाइम ड्यूरेशन सेम रखिए, seventeen, seven, fourteen, ninety one, one eighty two and three sixty four. Face value generally वो याद रखिए आप, एक लाख रुपए पर ये रिलीज होगा, ठीक है। इस पे इन्वेस्टमेंट कौन कर सकता है? अगर मान लीजिए कि पंजाब नेशनल बैंक है और उस पंजाब नेशनल बैंक किस कैटेगरी में आता है? तो कमर्शियल बैंक की कैटेगरी में। उसने रिलीज किया किसको? उसने रिलीज किया अपनी एक डिपॉजिटरी सर्टिफिकेट या अपनी एक सिक्योरिटी, है ना। तो उसने जब सिक्योरिटी रिलीज किया तो उस पर इन्वेस्टमेंट कौन सा कौन कौन कर सकता है? तो आईसीआईसीआई बैंक, ये भी कमर्शियल बैंक है। एलआईसी मान लीजिए फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की कैटेगरी में आता है, ठीक। टाटा मान लीजिए एक इंडस्ट्री है, और इंडिविजुअल मान लीजिए आप, तो यहाँ पर इतनी बात समझ में आ रही है कि अगर एक कमर्शियल बैंक रिलीज करेगा अपनी सिक्योरिटी तो दूसरा कमर्शियल बैंक उसकी सिक्योरिटी में क्या कर सकता है, इन्वेस्टमेंट। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन चाहे तो वो भी इन्वेस्टमेंट कर सकती है, इंडस्ट्री चाहे तो वो भी इन्वेस्टमेंट कर सकती है, और इंडिविजुअल चाहे तो वो भी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकती है। जब आप इसको देखते हैं, जब आप यहाँ पर देखते हैं तो आपको आरबीआई वाले केस में सिर्फ इतना समझ में आ रहा था कि आरबीआई जो सिक्योरिटी दिखा रही है, आरबीआई की सिक्योरिटी पे जो रिलीज हो रहा है वो सिर्फ इन्वेस्टमेंट कौन कर रहा है, कमर्शियल बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। लेकिन जो यहाँ पर आप देखते हो तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कौन करता है, तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के लिए आरबीआई को छोड़कर बाकी जितने भी मेंबर हैं वो सारे के सारे यहाँ इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। एक चीज़ आप हमेशा याद रखिए कि money market हो चाहे कैपिटल मार्केट हो, आरबीआई सिर्फ अपनी सिक्योरिटी को रिलीज करेगा, आरबीआई उस सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट की या किसी की भी सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा। और वैसे ही जो इंडिविजुअल होगा, जो फिफ्थ मेंबर है, वो सिर्फ इन्वेस्टमेंट करेगा, वो अपनी सिक्योरिटी को रिलीज नहीं करेगा, राइट। तो इस तरीके की चीज़ें दिखाई देंगे। तो कमर्शियल बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो रिलीज कर रहे हैं उनको क्या बोल रहे हैं, उनको हम बोल रहे हैं डिपॉजिटरी सर्टिफिकेट या सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, हिंदी में बोलते हैं जमा प्रमाण पत्र। चारों इस पर रिलीज कर सकते हैं। इसके बाद आता है इंडस्ट्री। तो इंडस्ट्री जो सिक्योरिटी रिलीज करती है उसको बोलते हैं कमर्शियल पेपर, उसको हम बोल देते हैं वाणिज्यिक पत्र। अब ये जो वाणिज्यिक पत्र होता है सामान्य तौर पर आप देखोगे तो इसको पाँच लाख की फेस वैल्यू पर रिलीज किया जाता है। अब जब इसको देखोगे तो सामान्य तौर पर ये पाँच लाख की फेस वैल्यू पर रिलीज होगा। किस फॉर्म में रिलीज होता है तो यहाँ याद रखेंगे कि सर ये डिस्काउंट पर नहीं, डेटेड सिक्योरिटी मतलब कि इंटरेस्ट पर ही सेल होगा। कितनी मैच्योरिटी पर सेल होगा तो seven days, fourteen days, ninety one days, one eighty two days and three sixty four days. इससे ऊपर क्यों नहीं? क्योंकि सर money market का टूल है, क्योंकि सर यहाँ पर मुद्रा बाजार की हम बात कर रहे हैं और जो मुद्रा बाजार होगा वो मुद्रा बाजार एक साल से कम पर काम करेगा, राइट। तो इतनी चीज़ें आपको समझ में आ गई। तो ये जो इंडस्ट्री के द्वारा जो सिक्योरिटी रिलीज हो रही है वो कैसी हो रही है, कमर्शियल पेपर के फॉर्म में, है ना। इस पे इन्वेस्टमेंट कौन-कौन करेगा, तो कमर्शियल बैंक भी कर सकते हैं, इंडस्ट्री, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और इंडिविजुअल, इनमें से कोई भी। तो ये समझ में आ गया कि सर आरबीआई की सिक्योरिटी में कौन-कौन आ जाता है, सिर्फ कमर्शियल बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। दूसरा ये समझ में आ गया sir commercial bank and financial institution की सिक्योरिटी में कौन-कौन आ जाता है, तो आरबीआई को छोड़ के commercial bank, financial institution, industry and individual राइट। और तीसरा जब हम बात करते हैं कि सर इंडस्ट्री या कंपनी की सिक्योरिटी में कौन-कौन आ जाता है, तो फिर से वही commercial bank, financial institution, industry and individual investor, right. तो ये हो गया। अब बात नेक्स्ट बात आती है इसमें कि सर इंडिविजुअल इन्वेस्टर जो रिलीज करता है उसकी सिक्योरिटी में कौन-कौन आ जाता है, तो ये भी याद रखिए कोई नहीं। इतनी बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है कि इंडस्ट्री जो रिलीज कर रही है उसको क्या बोल रहे हैं, कमर्शियल पेपर बोल रहे हैं। कौन कौन, तो आरबीआई को छोड़कर जितने भी मेंबर है वो सब उस पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, राइट। अब जब मैं बिल की बात करता हूँ तो बिल क्योंकि एक साल से कम ड्यूरेशन पर है तो उसको हम टाइम ड्यूरेशन के बेसिस पर अलग-अलग नाम से देख सकते हैं। अगर मान लीजिए कि बिल का मैच्योरिटी पीरियड सिर्फ कितना हो, एक दिन का, अगर बिल का जो मैच्योरिटी पीरियड है वो सिर्फ कितना हो, एक दिन का हो, तो वहाँ पर आप उसको क्या बोल देंगे, उसको आप बोलेंगे ओवरनाइट कॉल मनी, है ना। बिल का मैच्योरिटी पीरियड जो है वो सिर्फ अगर एक दिन का हो तो आप वहाँ पर क्या बोल देंगे नाम उसका, ओवरनाइट कॉल मनी। अगर मैच्योरिटी पीरियड मान लीजिए कि एक दिन से ज़्यादा और चौदह दिन तक हो, फोर्टीन डेज तक हो, तो वहाँ पर आप क्या बोल देते हो, वहाँ आप बोलते हो नोटिस मनी। एक दिन का है ओवरनाइट कॉल मनी, एक से जो फोर्टीन डेज तक का है तो नोटिस मनी, और फोर्टीन डेज से लेके और थ्री सिक्सटी फाइव डेज तक का है तो उसको यहाँ पर क्या बोल देते हो आप, आप बोलते हो टर्म मनी। तो यहाँ पर आप क्या क्या याद रखेंगे कि एक दिन की मैच्योरिटी पर ओवरनाइट कॉल मनी हो जाएगा, एक से चौदह दिन की मैच्योरिटी पर नोटिस मनी हो जाएगा, और एक साल से कम रहे और फोर्टीन डेज से ज़्यादा तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा टर्म मनी। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर ये भी इंपॉर्टेंट पोर्शन है। नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूँ वेलोसिटी ऑफ मनी की, तो वेलोसिटी ऑफ मनी किसको बोलते हैं, मुद्रा का वेग किसको बोलते हैं? तो किसी भी मुद्रा का जितने नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन होते हैं या जितनी बार उससे किसी भी आर्थिक क्रिया को संचालित किया जाता है, उतने नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन को उस करेंसी का हम क्या बोल देते हैं, वेलोसिटी, राइट। तो उसको हम क्या बोलते हैं, वेलोसिटी ऑफ मनी। बात समझ में आ रही है? और इसका अगला जो पोर्शन होगा वो क्या होगा, वो होगा कैपिटल मार्केट, राइट। तो नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले अभी जो देखो उसमें क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। देखो जैसे आपने ये देखा कि financial market, ठीक है, financial market कैसे काम करता है, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा इस डायग्राम से, है ना, कि ये जितने भी हैं सब आपस में मिलकर मनी के फ्लो जो है वो कर रहे हैं, ठीक है।
तो यह financial market जो है वो दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट अगर मैं देखूँ तो क्या होता है उसके बारे में आपने देख लिया। नेक्स्ट अगर मैं देखूँ तो उसके दो पार्ट होते हैं, money market और कैपिटल मार्केट। नेक्स्ट उसमें अगर हम देखें तो मुद्रा बाजार होता है, ठीक है। मुद्रा बाजार के बारे में बात करें तो फिर मुद्रा बाजार में पाँच मेंबर होते हैं, money market में पाँच मेंबर होते हैं। कौन कौन? आरबीआई। आरबीआई जो है वो गवर्नमेंट के बिहाफ में यहाँ पर अपनी सिक्योरिटी को रिलीज करता है। Commercial bank, financial institution, industry या कंपनी, ऐसी कंपनी जिनका नेटवर्थ एटलीस्ट फाइव करोड़ रुपए होगा, वही कंपनी अपनी सिक्योरिटी को बेच सकती हैं। और इंडिविजुअल इन्वेस्टर जो हैं वो भी इसका हिस्सा होंगे। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर इस तरीके की चीज़ है। अब आरबीआई जो है जो अपनी सिक्योरिटी को रिलीज करता है उसको बोलते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी, क्योंकि money market इसलिए नाम हो गया government security in the form of bill. दूसरा कमर्शियल बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट। अच्छा, यहाँ पर ये देख लो कि आरबीआई के ये जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है इन चारों में से कौन इन्वेस्ट करेगा उस पर, तो सिर्फ ये ऊपर के दो, इंडस्ट्री और इंडिविजुअल कोई अधिकार नहीं है, राइट। नेक्स्ट अगर हम देखें तो कमर्शियल बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, इनमें से अगर कोई भी रिलीज करेगा सिक्योरिटी तो उनमें से उसको बोला जाएगा डिपॉजिटरी सर्टिफिकेट या फिर सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, है ना, जिसको हिंदी में बोलते हैं जमा प्रमाण पत्र। कौन इन्वेस्टमेंट करेगा तो आरबीआई को छोड़ के बाकी सब कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं इंडस्ट्री या कंपनी की तो वो आता है कमर्शियल पेपर। तो कमर्शियल पेपर बोलते हैं कौन इन्वेस्टमेंट करेगा, आरबीआई को छोड़ के सब। और नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो आता है इंडिविजुअल इन्वेस्टर। इंडिविजुअल इन्वेस्टर जो सिक्योरिटी रिलीज करेगा उस पर कौन इन्वेस्टमेंट करेगा, कोई नहीं। क्यों? क्योंकि गुडविल की बात होती है। अब जैसे जैसे गुडविल बढ़ेगी वैसे वैसे आपका प्रॉफिट जो है वो कम हो जाएगा और सिक्योर हो जाएगा, लॉस जो है वो कम हो जाएंगे। यही रीजन होता है कि जब आप ऊपर से नीचे की तरफ इसमें देखते हो तो आपका जो प्रॉफिट होता है वो कम हो जाता है, लेकिन लॉस होने की प्रोबेबिलिटी भी क्या हो जाती है, सॉरी, जब आप ऊपर से नीचे की तरफ देखते हो तो आपका जो प्रॉफिट होता है वो बढ़ जाता है, लेकिन लॉस होने की प्रोबेबिलिटी भी बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि रिस्क ज़्यादा होता है। आरबीआई की गुडविल सबसे ज़्यादा है, लॉस होने के चांसेस जीरो परसेंट। बात समझ में आ रही है? तो वहां पर उसमें प्रॉफिट जो है वो कम रहेगा, जो आपको रिटर्न मिलेगा वो कम रहेगा। बात समझ में आ रही है? अब फिर मैंने बोला कि जो सिक्योरिटी होती है वो दो टाइप की होती है, बिल और बॉन्ड के फॉर्म में। बिल किसको बोलते हैं? जिसका मैच्योरिटी पीरियड एक दिन से कम, एक साल से कम हो। बॉन्ड किसको बोलते हैं? जिसका मैच्योरिटी पीरियड एक साल से ज़्यादा का हो। बिल जो है वो दो तरीके से जारी हो सकते हैं, एक डिस्काउंट पर या इंटरेस्ट पर। डिस्काउंट पर जो रिलीज होता है उसको बोलते हैं ट्रेजरी बिल, इंटरेस्ट पर जो रिलीज होता है उसको क्या बोल दिया जाता है? Dated security. आरबीआई जो रिलीज कर रही है उसको ये बोल रहे हैं, आप अभी थोड़ी देर पहले देख ही रहे थे, उसका सामान्य तौर पर या जनरली पच्चीस हजार रुपये पर रिलीज होता है। ट्रेजरी बिल, डेटेड सिक्योरिटी दोनों फॉर्म में हो सकता है, seven, fourteen, ninety one, one eighty two, three sixty four days पर रिलीज हो सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पर भी आपने देख लिया कि रिलीज करेंगे तो बाकी के चारों रिलीज इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सामान्यतः एक लाख रुपए के होता है, डेटेड सिक्योरिटी के फॉर्म में seven fourteen ninety one one eighty two three sixty four days के फॉर्म में होता है। नेक्स्ट अगर आप देखोगे तो इंडस्ट्री जो है commercial paper generally five lakh rupees होती है फेस वैल्यू, डेटेड सिक्योरिटी के फॉर्म में seven fourteen ninety one one eighty two three sixty four days के फॉर्म में होती है, राइट। तो यहाँ पर इस तरीके से चीज़ें जो हैं वो देखने को मिलती हैं। एक दिन की मैच्योरिटी है, बोल दिया overnight call money, one to fourteen है बोल दिया notice money, and fourteen to three sixty five है तो बोल दिया टर्म मनी। इतनी चीज़ें आपको याद रखनी। वेलोसिटी कितना, number of transaction of money, right. तो जितने नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन है वो उसका वेलोसिटी कहलाएगा। इतनी चीज़ें money market में आप याद रखेंगे, इससे बाहर money market से क्वेश्चन नहीं पूछता है। तो जितने एक छोटे से टॉपिक से इतने क्वेश्चन बन रहे हैं, लेकिन इससे बाहर आप क्वेश्चन नहीं पूछेगा, तो ये भी आप याद रखें, राइट। तो छोटा सा टॉपिक है लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, है ना, तो बहुत अच्छे से इसको देख ले। फैक्चुअल पोर्शन ज़्यादा है इस टॉपिक में, है ना, तो थोड़ा सा उस हिसाब से पढ़ें इसको, ठीक है। फिर आज इतना ही है, है ना, ये टॉपिक आपका छोटा सा था।